मेरा नाम रजनी है। मैं एक छोटे शहर में पैदा हुई। मेरे पिताजी साधारण नौकरी करते थे। मैं सुंदर थी। बदन भरा हुआ था। कॉलेज में कई लड़के मुझ पर मरते थे, पर मैं सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान देती थी। तेईस की उम्र में मेरी शादी हो गई। मेरे पति एक बड़े शहर में नौकरी करते थे। शादी के बाद पति ने कहा, छुट्टी नहीं मिल रही है, कल ही हम दोनों शहर चले जाएंगे और अपना काम वहीं करेंगे। मैं मान गई और ट्रेन से हम दोनों शहर पहुंचे। उधर पति एक कमरे के फ्लैट में रहते थे। किचन और लिविंग रूम भी था। मेरे पति बहुत प्यारे थे। रात को मैं सजधज कर पलंग पर बैठी थी। पति कमरे में आए। मैं सोच रही थी कि वह बातें करेंगे, मेरी सुंदरता की तारीफ करेंगे, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। मेरा पति सीधा काम में लग गया और काम पूरा करने के बाद बाथरूम चले गए। मेरे पति बाथरूम से अपना शरीर साफ करते हुए बाहर आए। उन्होंने मुझे सहारा देकर उठाया और बोले, जाओ धोकर आओ, उसके पहले चादर बदल दो। चादर पर कचरा फैला था। मैंने चादर बदली और बाथरूम में हाथ मुंह धोने चली गई। मेरे बाथरूम से निकलते ही पति ने मुझे बिस्तर पर खींच लिया। मैं विनती करने लगी कि आज और नहीं। वो नहीं मान रहे थे। मैंने कहा, बदन दुख रहा है। फिर इसके तरफ इशारा करके कहा, यहाँ बहुत दुख रहा है। पति ने कहा, घबरा मत, आज कुछ नहीं करूंगा। सुबह मैंने देखा कि मैं सोई हुई थी। पति भी थे और आराम से सो रहे थे। मैंने जैसे तैसे उठकर स्नान किया, कपड़े पहनकर चाय बनाकर पति को जगाया। मैं ठीक से चल नहीं पा रही थी। पति ने दर्द निवारक दवा दी और कहा, इससे आराम मिल जाएगा। पति ऑफिस चले गए। मेरी सहेली ने समझाया था, पहले बच्चे की जल्दी मत करना। सहेली ने मुझे गोली दी थी जो मैं शादी के बाद से ले रही थी। मैंने किसी तरह खाना बनाया, थोड़ा खाया, बाकी रात के लिए रख दिया। मैं सो गई। शाम को पति ने ऑफिस से आकर मुझे जगाया। चाय नाश्ते के बाद पति ने एक वीडियो दिखाया और ऐसा ही करने को कहा।
मैं झिझक रही थी। पति ने वीडियो के समान मुझे घुटनों के बल बैठाया और करने की जिद करने लगा और उसने कर भी लिया जो उसे करना था। अब रोज यही होता। बीस दिन बाद मुझे मासिक हुआ। उस रात मैंने पति को कहा कि आज नहीं, कारण भी बताया। मुझे समझ में आ गया कि जब तक मुझे पीड़ा नहीं होगी पति को आनंद नहीं आएगा। अब मैं काम के समय दर्द होने का नाटक करने लगी। मैं अपनी परिस्थिति अपनी माँ को नहीं बताना चाहती थी। मैंने अपनी सहेली को फोन पर सब बताया। सुनकर सहेली ने कहा, लगता है तेरी शादी नहीं टिकेगी, गोली लेती रह। तेरे शहर में मेरी एक सहेली निशा रहती है, मैं उससे बात करूंगी। एक दिन मेरी सहेली की सहेली निशा का फोन आया। उसने मेरा पता लिया। दूसरे दिन निशा मेरे घर आई। मैंने और पति के मेरे साथ बर्ताव के बारे में विस्तार से निशा को बताया। निशा भी बोली, लगता है तेरी शादी टिक नहीं पाएगी, मेरी मदद की जरूरत हो तो बोलना। मैं कुछ नहीं बोली। निशा ने बताया कि मेरा तलाक हो गया है, मैं अब अकेली रहती हूँ और खूब कमाती हूँ। हमारी बात खत्म होते ही मेरे पति घर आ गए। मैंने निशा का परिचय अपने पति से कराया, कहा ये मेरी सहेली है। निशा आधुनिक कपड़े में स्मार्ट और सुंदर लग रही थी, अंग्रेजी फराटे से बोलती थी। पति ने कहा, मतलब तुम्हारी बहन। वे उसे पटाने की कोशिश कर रहे थे। एक दिन पति ने कहा, शाम को उनके ऑफिस के मैनेजर आएंगे, रात का खाना खाएंगे, अच्छे कपड़े पहनना, ढंग से तैयार होना। शाम को मैनेजर आए, पति ने परिचय कराया। उनका नाम रंजन था। उम्र करीब पैंतालीस, सुंदर व्यक्तित्व था। सबने साथ बैठकर खाना खाया। रंजन ने खाने की तारीफ की। उन्होंने कहा, रजनी जी आप जितनी सुंदर हो, खाना भी उतना ही अच्छा बनाती हो। ये सुनकर मुझे अच्छा लगा। मेरे पति ने कभी मेरी सुंदरता और खाने की तारीफ नहीं की थी। मैंने शर्मा कर धन्यवाद कहा।
थोड़ी देर गपशप के बाद पति रंजन को हमारे शयन कक्ष में ले गए। रंजन को शयन कक्ष में छोड़कर अकेले वापस आए। पति ने कहा, रंजन आज रात यहाँ रहेंगे। मुझे अजीब लगा। पति ने कहा, जब से रंजन ने तुम्हारी फोटो देखी है तब से रंजन एक रात तुम्हारे साथ बिताने की जिद कर रहे हैं। मैंने कहा, मैं उस टाइप की नहीं हूँ, मैं रंजन के साथ नहीं सोऊंगी। पति कहने लगे, मेरी नौकरी खतरे में है, रंजन ही उसे बचा सकते हैं, प्लीज मान जाओ। मेरे मना करने पर पति ने गुस्सा करते हुए कहा, मान जाओ, नहीं तो मैं बेरोजगार हो जाऊंगा। मैं मजबूर हो गई। मेरे शयन कक्ष जाते ही रंजन बोला, आइए रजनी जी। रंजन ने मेरे कॉलेज परिवार के बारे में पूछा। रंजन सज्जनता से पेश आ रहा था। मुझे कहीं ना कहीं वो आदमी ठीक लग रहा था। मैं थोड़ी सहज महसूस कर रही थी। फिर रंजन ने अपने बारे में बताया। रंजन ने बताया कि कुछ महीने पहले उनकी बीवी का देहांत हो गया है। वह अपनी बीवी की याद में दुखी रहता है। मतलब आज की रात रंजन मुझे अपनी बीवी समझकर प्यार करेगा। मेरे पति ने इतना अच्छा बर्ताव मेरे साथ कभी नहीं किया था। मैंने सोचा, जब साथ सोना ही है तो क्यों न इस अवसर का मजा लिया जाए। रंजन ने मेरे हाथों को अपने हाथ में लिया, मेरी आंखों में देखकर कहा, तुम बहुत सुंदर लग रही हो। उस रात हम दोनों ने दो बार काम का आनंद लिया। रंजन बोला, रजनी तुमने मुझे आज बहुत सुख दिया है, क्या तुमको मेरा साथ अच्छा लगा? मैंने जवाब दिया, मुझे जीवन में पहली बार इतना सुख मिला। रंजन ने अपना फोन नंबर दिया और कहा, कभी भी किसी तरह की जरूरत हो मुझे फोन करना, तुम मुझे अपने साथ पाओगी। मैं मुस्कुरा दी। एक रात मेरे पति एक आदमी को लेकर घर आए। उन्होंने मुझे अलग ले जाकर कहा, आज रात तुमको इस आदमी के साथ काम करना है। मेरे मना करने पर मुझे धमकी देने लगे। उस आदमी ने मुझे रात भर किया। सुबह जब मेरी आंखें खुली तो मैंने देखा वो आदमी मेरे पति को काफी रुपए दे रहा था। इसके बाद मेरे घर अलग-अलग मर्द आने लगे। मेरे पति मेरे सामने उनसे रुपए लेने लगे। कभी-कभी दो मर्द एक साथ मेरी साथ काम करने आ जाते थे। मैंने अपने पति से तलाक लेने का फैसला कर लिया।
दो दिन बाद पति ने बताया वह कल तीन दिन के लिए ऑफिस का काम से बाहर जा रहे हैं। पति के जाते ही मैंने निशा को फोन किया। निशा मुझे अपने घर ले गई। वहां निशा का वकील आया, उसे निशा ने पहले से मेरे बारे में बता रखा था। निशा और वकील ने मुझे योजना समझाई। वकील ने तलाक की अर्जी पर मेरे हस्ताक्षर लिए। निशा अपने साथ एक तकनीकी आदमी को लेकर मेरे घर आई। उस आदमी ने मेरे घर गुप्त कैमरा लगा दिया। उसमें वीडियो के साथ आवाज भी रिकॉर्ड होती थी। कैमरे की रिकॉर्डिंग को निशा के मोबाइल में देखने और सेव करने की सुविधा थी। उन्होंने कैमरा चलाकर देखा, मुझे बताया कि कहाँ खड़े होना है जिससे रिकॉर्डिंग सबसे अच्छी होगी। मुझे अभ्यास कराया, कैमरा कैसे चालू करना है ये भी बताया। तीन दिन बाद पति वापस आए। वकील ने योजना अनुसार शुक्रवार को मेरा ग्राहक बनकर पति को फोन किया। उन्होंने कहा, ये फोन नंबर एक दोस्त ने दिया है। वकील ने काफी रुपयों का लालच दिया और पति ने सौदा कर लिया। इधर मैंने कैमरा चालू कर दिया था। पति ने मुझे बताया कि आज शाम एक मर्द आने वाला है। मैं जोर से बोलने लगी, मैं किसी पराए मर्द के साथ नहीं लेटूंगी। पति मुझे पीटने लगे और चिल्लाकर कहने लगे, तुझे मैं जिसके साथ भी सोने को कहूंगा तुझे उसके साथ सोना पड़ेगा। ये ग्राहक तेरे साथ काम करने के बहुत रुपए देने वाला है। निशा फ्लैट के बाहर खड़ी थी। वो अपने मोबाइल पर सब देख और रिकॉर्ड कर रही थी। निशा ने दरवाजे की घंटी बजाई। मैंने दरवाजा खोला। निशा को देखकर पति सकते में आ गए। तब निशा ने कहा, मैंने बाहर से सब सुना है, मैं रजनी को अपने साथ ले जा रही हूँ। पति का विरोध करने पर निशा ने पुलिस बुलाने की धमकी दी। मैं निशा के साथ थाने गई। वकील वहां मौजूद था। पुलिस ने मेरी शिकायत दर्ज की। वकील की थाने में अच्छी पहचान थी। शुक्रवार रात पुलिस ने मेरे पति को गिरफ्तार कर लिया। मैं अपने फ्लैट से अपना सामान, कैमरा लेकर निशा के साथ उसके घर आ गई।
योजना अनुसार शनिवार सुबह वकील साहब थाने के लॉकअप में मेरे पति से मिले। वकील ने पति को बताया, बीवी को पीटने और उसे दूसरे मर्द का साथ सोने को मजबूर करने की कोशिश के अपराध में पति को कम कम से कम पाँच साल की कैद होगी। मेरे पति बोले, मैंने ऐसा नहीं किया। वकील ने वीडियो दिखाकर कहा, सोमवार की सुबह यह वीडियो अदालत को दिखाने के बाद सब साफ हो जाएगा, तुम्हें जमानत भी नहीं मिलेगी, पूरे पाँच साल की कैद पक्की है। मेरे पति अब वकील के सामने रोने लगे, कह रहे थे कि किसी भी तरह मुझे आप मुझे बचाइए। वकील ने कहा, एक उपाय है, मैंने आपकी बीवी से बात की है, आप आपसी सहमति से तलाक की अर्जी में दस्तखत कर दो। मेरे पति ने तुरंत हस्ताक्षर कर दिए।